नमस्कार प्यारे बच्चों, आइए देखते हैं, समझते हैं इतिहास का कक्षा आठवीं का पाठ नंबर पाँच, सत्रहवीं शताब्दी में मुगलों का क्षेत्रीय प्रतिरोध, जो कि उड़ान में है। तो आप यहाँ से उड़ान के क्वेश्चन आंसर्स समझ सकते हैं, लिख सकते हैं। विश्वसनीय स्रोतों के आधार पर बताएँ कि हरियाणा के पानीपत शहर में कौन सी तीन लड़ाइयाँ हुई और किन किन के बीच लड़ी गई। पहली 1526 में बाबर और इब्राहिम लोधी के मध्य, दूसरी 1556 में अकबर और हेमचंद्र विक्रमादित्य के मध्य, तीसरी हुई थी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच 1761 में। दूसरा क्वेश्चन है, राजपूत किन्हें कहा गया है और क्यों? राजपूत जो थे वो क्षत्रियों से ही उत्पन्न हुए थे, क्योंकि लगातार क्षत्रियों की संख्या युद्धों में लड़ने के कारण कम हो रही थी, इसीलिए अन्य समुदायों को भी इसमें शामिल कर लिया गया था। आप किन्हीं पाँच राजपूत व्यक्तियों के नाम बताएँ, जिनमें हम लिख सकते हैं पाँच राजपूत व्यक्ति जो महाराणा प्रताप, भाई उदय सिंह दो, दुर्गादास राठौर, अजीत, जसवंत सिंह राव। आप ये नाम लिख सकते हैं राजपूत शासकों के। राणा सांगा यानी कि राणा संग्राम सिंह भी नाम लिखा जा सकता है। उसके बाद है जाटों द्वारा मुगलों के प्रतिरोध के क्या कारण थे? क्योंकि जाट जो थे वो बहुत ही ज़्यादा शांतिप्रिय व्यक्ति थे, परंतु औरंगजेब की नीतियाँ जो थी वो बहुत अत्याचारी और दमनकारी थी। इस वजह से जाटों ने मुगलों के प्रतिरोध करने का फैसला लिया। क्या था, क्या कारण थे? नंबर एक, हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगा दिया गया। हिंदुओं को विभिन्न होली, दीपावली जैसे त्यौहार मनाने से मना कर दिया गया। हिंदुओं के मंदिर तुड़वा दिए गए और उनके पुनर्निर्माण पर रोक लगा दी गई और किसानों से बहुत अधिक कर लिया जाने लगा। तो इन सभी वजहों से जाटों ने मुगलों का प्रतिरोध किया। जौहर प्रथा क्या थी? जौहर प्रथा एक ऐसी प्रथा थी जिसमें राजपूत स्त्रियां जो थी वो एक साथ मिलकर जब अपने आप को चिता में जला लेती थी तो उसे जौहर प्रथा कहा जाता था। इससे हमें उनके कौन से चारित्रिक गुणों की जानकारी प्राप्त होती है कि वो बहुत महान वीरांगनाएं थी, चरित्रवान थी, बहादुर थी और किसी भी प्रकार की मृत्यु से ना घबराने वाली थी। उसके बाद है दुर्गादास राठौर की वीरता और युद्ध कौशल पर चर्चा करें। दुर्गादास राठौर का के बारे में पता चलता है कि वे रानियों, राजपूत रानियों और बच्चों को दिल्ली से बचाकर ले आए और ता उम्र जो है राजपूत शासकों की रक्षा व औरंगजेब से आक्रमणकारी नीति का बदला लेते रहे।
औरंगज़ेब की धार्मिक कट्टरता और प्रशासनिक नीतियों से किसानों में रोष उत्पन्न हुआ। प्रतिरोध के कारण क्या थे? तीर्थ यात्रा कर पुनः लगा दिया, जजिया कर लेना शुरू कर दिया, किसानों का शोषण किया, व्यापारियों पर ढाई प्रतिशत मुसलमानों पर तो पाँच प्रतिशत हिंदुओं पर कर लगा दिया, हिंदू उत्सव मनाने, मेले मनाने पर रोक लगा दी। ये सब कारण थे प्रतिरोध के। उसके बाद है वेदशालाएँ, सवाई जय सिंह आमेर के शासक सवाई जय सिंह द्वारा बनाई गई पाँच। उनमें से हम कुछ के नाम लिखते हैं कौन कौन से राज्य में है? जयपुर, दिल्ली, मथुरा, काशी और उज्जैन। सतनामी विद्रोह जो था उसके पीछे मकसद था औरंगज़ेब की दमनकारी नीतियों को ख़त्म करना। सतनामियों का मकसद था कि जो औरंगज़ेब की धार्मिक कट्टरता है उसका विरोध किया जाए। सत्रह, सोलह सौ बहत्तर में नारनौल क्षेत्र के गाँव में सतनामियों ने विद्रोह कर दिया क्योंकि एक दिन एक सतनामी किसान से एक मुगल सैनिक का झगड़ा हो गया। मुगल सैनिक ने किसान के सिर में लाठी दे मारी और सतनामी जो था मर गया और इस तरह से इस बदला लेने के लिए ये विद्रोह किया गया। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526, औरंगज़ेब की मृत्यु 1707 और जौहर कुंड राजपूत दुर्गों में होता है। जाट राजनीतिक नेता गोकुल और संत वीरभान सतनामी संप्रदाय के संस्थापक। उसके बाद है आ, सही उत्तर चुने। कृषि करने वाले साधारण कृषकों को सैनिक के रूप में किसने संगठित किया? गोकुल ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय खगोल के आधार पर वेदशाला का निर्माता कौन था? सवाई जय सिंह, आमेर के शासक। लोहगढ़ दुर्ग के निर्माता महाराजा सूरजमल, जाट नेता। राजपूतों के प्रचलित प्रथा जिसमें राजपूत स्त्रियाँ सामूहिक रूप से आत्मदाह कर लेती हैं, जौहर प्रथा। इस प्रकार से ये सभी प्रश्न आपको उड़ान भरने में, उसे समझने में मदद करेंगे। Thank you so much, have a nice day.